सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन, ग्रह गोचर की स्थिति आपके आज के दिन पर क्या असर डालेगी, जानेंगे इस वीडियो में। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से। कभी उसको नजरअंदाज ना करो जो तुम्हारी बहुत परवाह करता हो, वरना किसी दिन तुम्हें एहसास होगा कि पत्थर जमा करते करते तुमने हीरा गवा दिया। नीयत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया आपको दिखावे से जानती है, और दिखावा कितना भी अच्छा हो, भगवान आपको आपकी नीयत से जानता है। सभी इंसान हैं, मगर फर्क सिर्फ इतना है, कुछ जख्म देते हैं और कुछ जख्म भरते हैं। हम सफर सभी हैं, मगर फर्क इतना है, कुछ साथ चलते हैं, कुछ साथ छोड़ देते हैं। प्यार सभी करते हैं, मगर फर्क सिर्फ इतना है, कुछ जान देते हैं, कुछ जान लेते हैं। आज का पंचांग 12 अप्रैल 2019, दिन शुक्रवार, चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि दोपहर एक बजकर चौबीस मिनट तक रहेगी। तत्पश्चात अष्टमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। आद्रा नामक नक्षत्र सुबह नौ बजकर चौवन मिनट तक रहेगी। तत्पश्चात पुनर्वसु नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात अशुभ समय सुबह दस बजकर तीस मिनट से बारह बजे तक रहेगी। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात शुभ समय दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट से बारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगी। आज चंद्रमा मिथुन राशि पर संचार करेगी और सूर्य मीन राशि पर रहेंगे। मीन राशि 12 अप्रैल 2019, दिन शुक्रवार। आज के दिन आपके लिए खुशी और संतुष्टि भरा रहेगा। यह दिन आपके लिए बड़ी सफलता वाला है। ये सब आपके धैर्य, इच्छा शक्ति और कड़ी मेहनत का ही नतीजा है। यह समय आपके लिए जश्न मनाने का है। देर किस बात की है, अपने दोस्तों को बुलाइए और मजे कीजिए। अपनी सोच सकारात्मक रखें। उन्नति के लिए मेहनत ज्यादा करनी पड़ सकती है। पूरी ताकत से काम काज निपटाएंगे तो आप सफल हो सकते हैं। आज आप जॉब स्विच करने का मन भी बना सकते हैं। इसके लिए आपको अच्छे ऑप्शन मिल सकते हैं। कामकाज में मन लगेगा, उदारता भी रहेगी। काम निपटाते बिल चुकाने जैसे बकाया कामों पर आपको ध्यान देना होगा। आप जिससे मिलेंगे वह आपसे प्रभावित हो सकता है। रूठे हुए प्रेमी को मनाने जैसी स्थिति भी बन सकती है।
मीन राशि वालों के लिए सावधानियां। आपकी राशि से चौथा चंद्रमा परेशान कर सकता है। नकारात्मक बातों पर भरोसा करने से बचें। व्यापार में कोई बड़ा फैसला ना लें, कोई भी फैसला सोच समझ कर लें। किसी काम में जल्दबाजी से नुकसान हो सकता है। नौकरी, बिजनेस संबंधों और प्रेम संबंधों के भविष्य को लेकर आपके मन में शंका हो सकती है। आपका मूड भी अच्छा नहीं रहेगा। कुछ खास लोगों से मदद नहीं मिलने के कारण आप परेशान हो सकते हैं। लव लाइफ की बात करें तो आज आपकी शादी का भविष्य सुनहरा दिख रहा है। अगर आप अकेले हैं या आपकी सगाई हो चुकी है तो कोशिश करें, आज आपका दिन आपके लिए भाग्यशाली साबित हो सकता है। अगर आप लंबे समय से पार्टनर की खोज में हैं तो आज का दिन आपके लिए बड़ी राहत ला सकता है, क्योंकि आज आपकी खोज पूरी हो सकती है। आज इस मामलों में निर्णय लेना आपके लिए आज इस मामलों में निर्णय लेना आपके भविष्य के लिए बहुत अच्छा रहेगा। करियर की बात करें तो बिजनेस और नौकरी में परिवार से सहयोग मिल सकता है। वर्क प्लेस पर संयम रखें, सोच समझकर और ध्यान से बात करें। स्टूडेंट्स के लिए समय बहुत अच्छा हो सकता है। सेहत की बात करें तो क्या आपका वजन आपके दिमाग में हर समय रहता है? अब वह वक्त आ चुका है जब आपको गंभीरता से ध्यान देने की आवश्यकता पड़ेगी और ये आज से ही शुरू कर दें। फिट रहने को लेकर खुद को नज़रअंदाज न करें। इसलिए इस बात को दिल से सोचिए कि अगर आप व्यायाम के लिए जाएंगे तो आप अच्छा महसूस करेंगे। आज आप अपने डाइट को सुधारने के लिए लक्ष्य निर्धारित कर सकते हैं। मीन राशि वालों के लिए आज का टिप्स। आज आप चंदन का तिलक लगाकर घर से निकलें। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।